नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9NEWS और आपके साथ मैं हूँ मीनाक्षी गुप्ता। मध्य प्रदेश में उपचुनाव में हर रोज नए नए दिलचस्प मोड़ आ रहे हैं। बदजुबानी की नेताओं ने सारी सीमाएँ पार कर दी हैं। अब उपचुनाव को लेकर एक सनसनीखेज खुलासा हुआ है। वैसे तो चुनाव जीतने के लिए नेता किसी भी हद तक जा सकते हैं, ये तो हम सभी जानते हैं, लेकिन मध्य प्रदेश में उपचुनावों में अपनी जीत को पक्की करने के लिए एक प्रत्याशी ने नया शॉर्टकट रास्ता अपनाया है। बता दें कि कांग्रेस पार्टी के दिग्गज नेता ने एक दूसरे उम्मीदवार को धमकाकर, उन्हें नीचा दिखाकर, पैसे का लालच देकर चुनाव से अपना नाम वापस लेने की सलाह दी है। अब प्रताड़ित उम्मीदवार ने सनसनीखेज खुलासा किया है। अब इस पूरे प्रकरण का एक ऑडियो क्लिप भी सामने आया है और इस हकीकत का खुलासा खुद सपा नेता रोशन मिर्जा ने मीडिया से बातचीत के दौरान किया है। इस मामले में जिस कांग्रेसी नेता का नाम आ रहा है वो कोई और नहीं बल्कि कांग्रेस के दिग्गज नेता Digvijay singh हैं। बता दें कि इसके साथ ही Digvijay singh और मिर्जा के बीच हुई बातचीत की एक ऑडियो क्लिप भी लीक हुई है।
हेलो हेलो नमस्कार जी, रोशन मिर्जा साहब बोल रहे हैं? नमस्कार भाई साहब, वीरेंद्र चौहान बोल रहा हूँ, Digvijay singh साहब बंगले से। नमस्कार साहब, बात करना चाह रहे थे आपसे। हाँ जी।
अरे मिर्जा साहब, दिग्विजय बोल रहा हूँ। अरे तुम काहे को चुनाव लड़ रहे हो यार भाजपा को जिताने के लिए? तो अरे अरे काहे को तुम तुम जान रहे हो कि चुनाव कैसा होता है, कहाँ होता है, काहे को चुनाव लड़ रहे हो मतलब को? बात मानो, ये सब विड्रॉ करो, बाकी जहाँ भी होगा तुम्हारी ख्याल हम लोग रखेंगे, ऐसा थोड़ी ना है। आके मिल लेना, लेकिन अभी विड्रॉ कर लो, जाके मिल लो सुनील से, देवेंद्र से, देवेंद्र से मिल लो, मत लड़ो चुनाव। क्या के लिए चुनाव तुम देख रहे हो किस हालात में चुनाव लड़ रही है कांग्रेस और भाजपा, और तुम काहे के इसलिए इसमें पड़ रहे हो? कोई, कोई नाराज, सुनील शर्मा से नाराज ही है क्या? पार्षदी के, हाँ पार्षदी का देख लेंगे, लड़ा देंगे पार्षद तुमको। अरे महाराज महाराज तो सिंधिया, मैं तो Digvijay singh बता। हाँ हम्म। अरे छोड़, पार्षदी का जब आएगा तो मेरे से आना, मैं करवा दूँगा, जा मतलब मैं विड्रॉ कर जाके, ठीक है, मैं तेरे से कह रहा हूँ, तुम मेरे से आके मिल लेना आके, अभी विड्रॉ कर ले बेटा। चलो। हाँ।
जिसमें वो रोशन मिर्जा से कह रहे हैं कि वो चुनाव से नाम वापस लें। आपको बता दें कि लीक ऑडियो में सुना जा सकता है कि कांग्रेस नेता खुद पुष्टि करते हैं कि वो दिग्विजय सिंह बोल रहे हैं। इसके बाद वो कहते हैं, अरे तुम काहे चुनाव लड़ रहे हो बीजेपी को जिताने के लिए? इस पर मिर्जा मना करते हैं और कहते हैं कि वो चुनाव अपने लिए लड़ रहे हैं, बीजेपी को क्यों जिताएँगे? दिग्विजय सिंह फिर कहते हैं, तुम जानते हो चुनाव कैसा होता है, क्यों होता है, तुम क्यों बेमतलब चुनाव लड़ रहे हो, नाम वापस लो, जो भी होगा तुम्हारा ख्याल हम रखेंगे, जाकर मिल लेना सुनील से, लेकिन अभी नाम वापस ले लो, देवेंद्र से भी मिल लो, मत चुनाव लड़ो। ऑडियो में दिग्विजय सिंह आगे कहते हैं, तुम देख रहे हो बीजेपी और कांग्रेस किन हालातों में चुनाव लड़ रही है, फिर तुम इसमें क्यों पड़ रहे हो? सुनील शर्मा से नाराजगी है क्या? इस पर रोशन कहते हैं, मैं सुनील शर्मा के पास गया था, मैंने उनसे कहा था, उन्होंने कहा तुम आते ही मुझसे सौदेबाजी कर रहे हो, मैंने चर्चा भी की, उन्होंने मना कर दिया। दिग्विजय सिंह ने इस पर कहा, जब पार्षदी का चुनाव आए तो बताना, मैं करवा दूंगा, अभी विड्रॉ कर जाके, मैं तेरे से कह रहा हूँ, मुझसे आके मिल लेना, मैं करवाऊंगा। बता दें कि इस ऑडियो लीक के अलावा रोशन मिर्जा की वीडियो भी सामने आई है, जिसमें वो बताते नजर आ रहे हैं कि वो इस बार समाजवादी पार्टी से चुनाव लड़ रहे हैं और उनके पास दिग्विजय सिंह ने फोन किया था। रोशन मिर्जा के मुताबिक दिग्विजय सिंह ने कहा कि आप क्यों चुनाव लड़ रहे हो, आपको तो चुनाव लड़ना आता ही नहीं है और आप देख रहे हो कि बीजेपी और कांग्रेस किस परिस्थिति में चुनाव लड़ रही हैं। मिर्जा कहते हैं, चुनाव तो कोई भी लड़ सकता है, आजाद भारत है, सबको अधिकार है चुनाव लड़ने का और हम भी पार्टी से लड़ रहे हैं। आगे की बात बताते हुए सपा प्रत्याशी कहते हैं, उन्होंने मुझे बोला कि चुनाव मत लड़ो, विड्रॉ कर लो और पार्षदी का टिकट हम देंगे आपको, लेकिन मैंने कहा पार्षदी के चुनाव की कोई बात नहीं है। हम सुनील शर्मा के पास भी गए थे, उनसे भी हमारी चर्चा हुई थी, लेकिन उन्होंने मना कर दिया कि हम टिकट नहीं देंगे। इस पर वो कहने लगे कि जाकर उनसे मिल लो, हम तुम्हारा करवाएंगे। रोशन बताते हैं कि चुनाव से नाम वापस लेने के लिए उन्हें लालच भी दिया गया, हालांकि ये दिग्विजय सिंह ने खुद नहीं दिया। कांग्रेस के अन्य दो तीन नेता हैं, उन्होंने कॉल किया था और 10 लाख रुपए देने की बात कही थी, मगर मिर्जा ने मना कर दिया क्योंकि उनका कहना है कि वो चुनावों से अपना नाम वापस नहीं ले सकते। उनका कहना है कि उनका जो समाज है उसकी गिनती वैसे भी कहीं नहीं होती है, चुनाव में उन्हें जीतने भी वोट आएंगे, वो कम से कम दिखा तो पाएंगे, अपनी बात को तो रख पाएंगे। सपा उम्मीदवार का आरोप है कि जब उन्होंने कांग्रेसी नेताओं की बात मानने से इनकार कर दिया तो उन पर इल्जाम लगाए जाने लगे कि उन्हें बीजेपी की ओर से खड़ा किया गया है और पैसे लेकर वो खड़े हुए हैं। तो देखा आपने कि कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता किस कदर तक गिर गए हैं कि चुनाव जीतने की लालसा में ऐसी गंदी राजनीति करते हुए उन्हें शर्म तक नहीं आ रही है। मध्य प्रदेश के उपचुनावों में अभी क्या और देखना बाकी है, ये तो वक्त ही बताएगा। खैर, बिहार और मध्य प्रदेश चुनाव से जुड़ी तमाम ताजा जानकारी के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, शेयर एंड कमेंट जरूर करें और हमारे channel SPN9NEWS को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।